हेलो दोस्तों, रोचक कथाएँ चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको शनिदेव जी की कथा सुनाने जा रही हूँ। कथा श्रवण करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। तो शुरू करते हैं शनिदेव जी की कथा। दोहा है, आज्ञा दी गुरुदेव ने दीना शीश झुकाए, कथा कहूँ शनिदेव की भाषा सरल बनाए। बोलो शनिदेव महाराज की जय। सबसे पहले मैं श्री सरस्वती माँ को सुमिरन करके, गणपति जी को नमस्कार करके तथा अपने गुरुदेव के चरणों में माथा नवाकर मैं श्री शनिदेव जी की कथा प्रारंभ कर रही हूँ। यह शनिदेव जो मन वांछित कार्यों को सफल बनाने वाले हैं तथा जिन्हें सकल नर नारी और तैंतीस कोटि देवता योगेश्वर मुनीश्वर ध्याते हैं, वही देव मेरी त्रुटियों को क्षमा करे और मुझे अपने शरण में ले ले, ऐसे मेरे मन में भाव है। यह बात सर्वविदित है कि जो लोग शनिदेव को ध्याते हैं उनकी सकल मनोरथ सफल होते हैं तथा जो ऐसे देव को भूल जाते हैं वह इस संसार में महान दुख पाते हुए नरकगामी हो जाते हैं और अगले जन्म में पशु की योनि में जाते हैं। जो कथा मैं तन मन से कहने जा रही हूँ उसे आप भी सच्चे मन से ग्रहण करें। बोलो शनिदेव महाराज की जय। एक बार संसार में चहुं ओर पूजे जाने वाले नौ ग्रह एक स्थान पर एकत्र हुए, परस्पर विविध प्रकार से वार्तालाप करने लगे। जब बात घूमती हुई इस स्थान पर आ पहुंची कि उन नौ ग्रहों में सबसे बड़ा और सर्वाधिक पूजनीय कौन देव है, तो प्रत्येक ग्रह देवता स्वयं को बड़ा कहता था। इस बात पर जब बहुत देर तक वाद विवाद होता रहा और कोई निर्णय नहीं हो सका तो यह तय हुआ कि चलकर इंद्रदेव से इसका निर्णय कराना चाहिए। सो वह नौ के नौ ग्रह इंद्रदेव के समक्ष उपस्थित हुए। उन सब की बातें सुनकर इंद्रदेव भी सोच में पड़ गए, किसे छोटा कहूँ और किसे बड़ा, किसकी श्रद्धा के पात्र बने और किसके कोप के भाजन। अंत में और निर्णय न करते हुए वह बोले, मैं अल्पबुद्धि इस बात को निर्णय करने में असमर्थ हूँ। मुझे तो आप सभी बड़े नजर आते हैं और मैं सभी को सादर सम्मान करता हूँ। इस पर नौ ग्रह संतुष्ट नहीं हुए और हट करने लगे कि इसका निर्णय आपको ही अवश्य करना चाहिए। तब देवराज बोले, आप लोग मृत्युलोक में जाइए, वहाँ एक अत्यंत न्यायप्रिय राजा विक्रमादित्य राज्य करता है। आप उनके पास जाइए, वह अवश्य आपका कोई न कोई उचित निर्णय कर देगा।
इंद्र से निराश होकर नौ ग्रह मृत्युलोक में जाने को तत्पर हो गए। देवराज इंद्र ने जब उन्हें वहां जाते देखा तो प्रसन्न हो सांस लिया और धर्म संकट से निकलना उनके लिए सचमुच ही कितना दुष्कर था, पर अपनी चतुराई से आए संकट को राजा विक्रमादित्य पर टाल दिया था। उज्जैन नगरी की उन दिनों सारे ही भारत में धाक थी। एक तो वहां राजा विक्रमादित्य के दरबार में बड़े बड़े ज्ञानवान लोगों का सम्मेलन कर रहा था, दूसरे उस न्यायप्रिय राजा के न्याय से उज्जैन नगरी का सारे भारत में डंका बजता था। स्वयं में जब नौ ग्रहों को निर्णय न हो पाया तो वह अपने अपने विमानों पर आरूढ़ हो मृत्युलोक में आ उतरे। ठीक उस समय जब राजा विक्रमादित्य का दरबार ठसाठस भर रहा था, तब नौ ग्रह वहां जा पहुँचे। नौ ग्रहों को इकट्ठे देखकर विक्रमादित्य अपने सिंहासन से उठ खड़े हुए और सभी देवों को सम्मानपूर्वक आसन ग्रहण करने का अनुरोध किया, पर उनमें से किसी ने भी आसन ग्रहण नहीं किया। विक्रमादित्य ने जब प्रश्नवाचक दृष्टि से उनकी ओर देखा तो बृहस्पति देव ने आगे बढ़कर जोरदार आवाज में कहा, हे राजन, हम यहाँ पर तब तक आसन ग्रहण नहीं करेंगे जब तक कि आप हमारा यह निर्णय नहीं करेंगे कि हम लोगों में से सबसे बड़ा कौन है। राजा अपने ऊपर आए इस धर्म संकट को देखकर पल भर तो घबरा गया, परंतु शीघ्र ही उसने स्वयं को संभाल लिया। उसने अपने मन में एक युक्ति सोच ली। दरबार में छोटे छोटे आसनों की एक पंक्ति प्रवेश द्वार तक चली गई थी। राजा ने उन लोगों से कहा कि आप यहाँ पर आसन ग्रहण कीजिए और मैं सोचकर अभी आपका निर्णय करता हूँ। यह कहकर राजा अपने सिंहासन पर बैठ गया। सिंहासन के निकट ही जो आसन पड़ा था उस पर भागकर बृहस्पति देव जा बैठे। उनके अगले आसन पर सूर्य देव जा बैठे। सूर्य देव के निकट ही चंद्रमा देव और फिर इसी प्रकार से बुध, मंगल, राहु, केतु इत्यादि देव भी अपना अपना आसन ग्रहण कर लिया। पंक्ति में आठवें थे भार्गव देव, किंतु उन्हें भी संतोष था कि उनके बाद शनिदेव बैठेंगे, किंतु आसन प्रवेश द्वार के समीप होने के कारण और सबसे अंत में होने के कारण शनिदेव उस पर नहीं बैठे। राजा विक्रमादित्य ने सोचा था कि जो ग्रह उस अंतिम आसन पर बैठेगा वह उसी को विनय और दयाशील के आधार पर बड़ा कर देंगे, पर वहाँ तो बात ही दूसरी हो गई। शनिदेव अति क्रोधी और विकट स्वभाव के देवता हैं। जब वह नहीं बैठे तो आठों ग्रह खिलखिलाकर हंस पड़े। अपना इस प्रकार से अपमान होते देखकर शनिदेव की आंखें क्रोध से लाल हो गई और भ्रिकुटी तन गई। क्रोध से कांपते हुए बोले, राजन, मुझसे बैर लेकर तुमने अच्छा नहीं किया। क्या समझकर तुमने मुझे इस प्रकार से अपमानित करना चाहा है?
और क्यों मुझे तले बिठाना चाहा है? चांद को ग्रह सवा दो दिन रहता है और सूर्य, शुक्र और बुध को केवल आधा मास, सोम और मंगल दो मास और गुरु तेरह मास, राहु और केतु अठारह मास रहते हैं, जबकि मैं साढ़े सात वर्ष तक रहता हूँ। इसलिए हे राजन, अब तू सावधान हो जा। तूने जो अपमान किया है इसका दंड तुझे अवश्य मिलेगा। राजा के कुछ दिन तो आराम से ही बीते, लेकिन शीघ्र ही शनिदेव की दृष्टि फिरी और राजा पर साढ़े साती आ गई। उन्हीं दिनों एक व्यापारी कुछ घोड़े बेचने के लिए उज्जैन नगरी में आया हुआ। सुंदर सुंदर घोड़े देखकर राजा का जी ललचा गया। राजा ने उन्हें खरीदने का आदेश दिया। घोड़ों में एक घोड़ा भंवर नाम का था। राजा उस पर चढ़कर देखने लगे। कुछ देर तक तो घोड़ा राजा को लिए वहीं घूमता रहा, लेकिन फिर सहसा भाग खड़ा हुआ। राजा को बड़ा अचंभा हुआ। घोड़ा एक भयानक जंगल में राजा को पटक कर अंतर्ध्यान हो गया। राजा अकेला उस वीरान जंगल में भटकने लगा। सायं के समय जब उसे प्यास लगी तो जोर जोर से चीखने लगा। उधर एक पगडंडी से एक ग्वाला अपने गांव को जा रहा था। वह राजा की आवाज़ सुनकर रुक गया। राजा उसके पास गया। ग्वाले ने उसकी व्यथा जानकर उसे निकट की नदी पर ले जाकर पानी पिलाया। पानी पीने के बाद राजा स्वस्थ हो गया और प्रसन्न होकर उसे ग्वाले को अपने हाथ की अंगूठी उतार कर दे दी। उसने कहा, मैं उज्जैन का रहने वाला हूँ, यहाँ रास्ता भटक गया हूँ, तुम मुझे रास्ता दिखाओ। तब ग्वाला उसे अपने साथ गांव ले गया। वहाँ एक मिष्ठान की दुकान पर राजा ने मिठाई खाकर पेट भर लिया और दुकानदार को भी एक अंगूठी उतार कर दे दी। दुकानदार के पूछने पर उसने उससे भी यही कहा कि वह उज्जैन का रहने वाला है और उसका नाम बोना है। फिर वह दुकान के बंद होने तक वहीं बैठा दुकानदार से बातें करता रहा। उस दिन दुकानदार की बिक्री बहुत हो गई थी। उसने सोचा, यह भाग्यवान पुरुष है जो इसके आने से आज मेरी इतनी बिक्री हुई है। इसलिए रात होने पर वह उससे बोला कि वह उसके साथ उसके घर चले और उसके साथ ही भोजन करे। राजा मान गया। जब वह दोनों घर पहुँचे, दुकानदार की पत्नी बड़ा स्वागत करने लगी। अतिथि के लिए विशेष रूप से भोजन तैयार करने लगी। भोजन करते समय एक अद्भुत घटना घटी। जहां राजा भोजन कर रहा था, वहीं सामने की दीवार पर सोने का एक सतलड़ा हार टंगा हुआ था। उसके पीछे एक चित्र था। अचानक ही वह हार वहां से अदृश्य हो गया। दुकानदार के यहाँ एक स्त्री बांदी थी।
उसने जाकर घर की मालकिन से कहा, वहाँ खूंटी पर हार नहीं है। जब बात दुकानदार तक पहुँची तो उसने राजा से पूछा। राजा बोला, मुझे तो नहीं मालूम, तुम्हारे और मेरे अतिरिक्त तो यहाँ कोई नहीं था। सच सच बताओ, हार कहाँ है? मुझे नहीं मालूम। राजा फिर बोला, मेरे पास कोई हार नहीं है। जब कोई निर्णय नहीं हो सका तो दुकानदार राजा को उस नगर के राजा के पास ले गया। उस नगर के राजा ने विक्रमादित्य की भोली भाली सूरत देखी तो बोला, यह व्यक्ति कभी चोरी नहीं कर सकता। और यह कहकर उसने विक्रमादित्य को छोड़ दिया। विक्रमादित्य जब उस नगरी में यूं ही घूम रहा था तब उस नगर के एक तेली ने उससे कहा कि वह उसके यहाँ काम कर ले तो उसे वह रहने को स्थान और खाने की सामग्री भी देगा। राजा मान गया और तेली के घर आया। वहाँ सारा दिन राजा धानी पर बैठा उसके बैलों को हाँकता रहता और तेली बाजार में तेल बेचता रहता। जब वर्षा ऋतु आई और मूसलाधार वर्षा होने लगी तब धानी पर बैठे हुए विक्रमादित्य ने मौज में आकर ऊंचे ऊंचे राग अलापना आरंभ कर दिया। निकट ही उस नगर का राजमहल था। वहाँ खिड़की में बैठी राजकुमारी ने जब राजा का मधुर स्वर में गीत सुना तो वह अपना दिल हार बैठी। उसने अपनी बांदी को पता करने के लिए भेजा। बांदी वहाँ राजा को गाते हुए देखकर राजकुमारी से बोली कि वहाँ पर तो कोई अति सुकुमार नवयुवक बैठा मस्ती में आंखें बंद किए गा रहा है। राजकुमारी ने सुना तो उसने अन्न जल का त्याग कर दिया। रात तक जब उसने कुछ नहीं खाया तो रानी ने आकर उसे समझाया, पर वह बोली कि वह तो उस गाने वाले से ही शादी करेगी। रानी ने जाकर राजा से कहा कि राजकुमारी एक तेली पर मोहित हो गई है और उससे ब्याह करना चाहती है। राजा ने सुना तो बहुत क्रुद्ध हुआ। उसने तेली के घर से विक्रमादित्य को बुलवाया और उसके हाथ काटकर जंगल में फिंकवा दिया। यह बात जब राजकुमारी को पता चली तो वह और भी हट करने लगी। बोली, मैंने तो अब उसी को ही वर चुन लिया है, वह चाहे कैसा भी हो, उसी से ही विवाह करूंगी। बेटी की हट देखकर लाचार होकर राजा ने दोबारा विक्रमादित्य को नगर में बुलवाया और उससे राजकुमारी का विवाह करा दिया। एक दिन जब विक्रमादित्य सोया था तो स्वप्न में उसे शनिदेव नजर आए। विक्रमादित्य ने उनके सामने नमस्कार किया और क्षमा याचना की। शनिदेव ने उसे आशीर्वाद दिया और बोले, अब तुम्हारे साढ़े साती शनि साढ़े सात वर्ष खत्म हो गई है। राजा बोला, मुझसे जो गलती हुई है उसके लिए मुझे क्षमा कर दीजिए। शनिदेव ने मुस्कुराकर उसे आशीर्वाद दिया और राजा के दोनों बाजू दोबारा निकल आए। राजा ने अपनी पत्नी राजकुमारी को रात को जगाया नहीं। वह रात को उसके गले में अपनी बाहें डालकर सो गया। सुबह राजकुमारी की आँख खुली तो उसने अपनी गर्दन में बाहें पड़ी देखकर वह चौंक उठी, लेकिन शीघ्र ही विक्रमादित्य ने जाकर उसे सारी बात बता दी। जब वहाँ के नगर राजा को यह बात मालूम पड़ी तो वह भागा भागा आया और उस अपंग को फिर से स्वस्थ देखकर चकित रह गया। उससे भी विक्रमादित्य ने यही कहा कि यह सब शनिदेव की कृपा है।
और विक्रमादित्य ने अपना वास्तविक परिचय भी उस राजा को दिया और सारा किस्सा विस्तार से सुनाया। सुनते ही राजा विक्रमादित्य के चरणों में गिर गया और क्षमा याचना करने लगा। बस यह खबर शीघ्र ही सारे ही नगर में फैल गई। दुकानदार को जब यह खबर मिली तो वह भागा भागा विक्रमादित्य के पांव पर लौटने लगा। विक्रमादित्य ने उसे उठा आसन पर बिठाया और कहा, तुम घर जाकर उसी खूंटी पर देखो, हार टंगा होगा। और सच ही दुकानदार ने देखा, हार टंगा पाया। फिर विक्रमादित्य ने वहां के राजा से विदा मांगी। तब वहां के राजा ने हाथी, घोड़े इत्यादि नौकर नौकरानियों के साथ लश्कर समेत विक्रमादित्य को विदा किया। राजा विक्रमादित्य जब राजकुमारी को लेकर अपनी नगरी उज्जैन में लश्कर समेत पहुंचा तो सारी नगरी में उत्साह छा गया। अपने राजमहल में प्रवेश करने से पूर्व विक्रमादित्य ने नौ ग्रहों की पूजा की और शनिदेव को सर्वोच्च स्थान दिया। साथ ही उसने नगर भर में ढिंढोरा पिटवा दिया कि शनिदेव मनोवांछित फलों को देने वाले हैं और नौ ग्रहों में से सर्वोच्च स्थान रखते हैं। इस प्रकार शनिदेव को मनाकर विक्रमादित्य ने अपने राज्य, यश और कीर्ति को अमर कर लिया है। बोलो श्री शनिदेव की जय। बोलो श्री नवग्रह की जय। जैसी सुनी तैसी कही, इसमें झूठ न सच। विक्रम भूप इतिहास को सज्जनों देखा बाँच। सुने सुनावे शनि कथा, गावे जो चितलाय। सत्य वचन है संत का, बाको संकट जाए। बोलो शनिदेव महाराज की जय। तो ये थी शनिदेव की कथा। आशा करती हूँ आप सभी को मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।